नमस्कर में नम प्रिकास है आप टेड़े विहार नीज देख रहे हैं विहार में चुनावी साल है और चुनाव की तैयारियों में सभी पार्टियां जुटी हुई है इस बीज संकर्मन भी लगातार फैल रहा है पोजेटिव मरियो कांकरा एक लाख के पार पहुंच चुका ह है चुनावायों को तैय करना है कि बेहार में चुनाव कब होंगे लेकिन देखे इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर है आरजेडी के बाद अब जेडियू ने भी पार्टी के गद्दारों को पार्टी लाइन से बाहर जाकर काम करने वाले पर डंडा चलाना सुरू कर दिय है जेडियू ने स्याम रजक को पार्टी से हटा दिया है इस वक्त की सबसे बड़ी कबर है स्याम रजक जेडियू कोटे से नितीज कैबनेट में मंत्री हैं बेहार के उद्दोग मंत्री रहे हैं और अब उन्हें जेडियू से हटा दिया गया है खबरे सामने आ रही थी कि स्याम रजक किसी वी वक्त पार्टी छोड़ सकते हैं आर जेडी में जा सकते थे स्याम रजक लागातार पार्टी में अपनी हो रही ऑवहलना से परिशान थे और वे निरने कर चुके थे हम जेडीयू को छोड़ देंगे लेकिन इसकी जानकारी जब मीडिया के माध्यम से जे भिहार के अध्व दोग मंतरी वजेडियू से विधायक सियाम रजक को पार्टी से हटाये गिया है नितीश कुमार की पार्टी जेडियू के खदावर नेता रहें सियाम रजक की सिपुरवो लालू परसाद यादों के करिबी थे राबरी देवी के सरकार में मंतरी भी थे ला एक बार फिर से वे आरजेडी में जा सकते हैं कहा है जा रहा है कि कल यानि कि सुमवार को स्यामरजक आरजेडी का दामन थाम लेंगे आरजेडी में जुड़ जाएंगे जेडी उन्हें अब उन्हें पार्टी से बाहर निकाल दिया है इससे पुरो आरजेडी ने पार्टी के तीन विधाया के फराज भात्मी महस्वर यादव और के प्रेमा चौधरी को पार्टी से बाहर किया लेकिन इस वक्त की जो सबसे बड़ी कबर है उन तमाम कयासों पर बिराम लग गई है स्याम रजक के पार्टी छोड़ने पर अब जेडियू ने पार्टी से बाहर कर दिया ह जेडियू के परदे सद्यक्ष ने कारेवाई की है सबसे बड़ी खबर है 2009 में आर जेडियू छोड़ जेडियू में सामिल हुए थे नितिश कैबनेट में मंत्री भी है बिदायक भी रहे हैं और अब पार्टी ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया है वे एक बार फि पेस्बुक पर अगर वीडियो देख रहे हैं तो ठोड़े वी हार्डियूज के पेज को लाइक जरूर कर लें धन्यवाद जर याम सेख़ दर रहे हैं और अब ज्वा आड़ झाल झाल